Welcome to study channel, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser. जैसा कि आपको बताया गया था कल ही कि 16 फरवरी यानी आज उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पर एक बड़ा धरना प्रदर्शन होगा। देख सकते हैं आज छात्र यहाँ पर गए थे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी यूपीपीएससी पर, और विकी खान जो प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष हैं इनकी मौजूदगी में आज ये छात्र यहाँ पर आए थे। ज्ञापन सौंपा गया, मांग की गई कि LT grade का नया विज्ञापन जल्द से जल्द जारी किया जाए। और जब पिछली बार छात्र आए थे तो उनको आश्वासन दिया गया था कि 10 दिनों के भीतर द्वितीय सूची जारी कर दी जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। 10 फरवरी को ही वो समय बीत गया। आज का आप ज्ञापन देख सकते हैं। छात्रों ने मांग की है कि LT GIC 2023, GIC प्रवक्ता 2023 का नया विज्ञापन जल्द से जल्द जारी हो और LT GIC 2018 की द्वितीय सूची जारी की जाए। 12 अक्टूबर को ज्ञापन सौंपा गया, 30 जनवरी को पिछला ज्ञापन सौंपा गया, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई और आज ये ज्ञापन दिया गया है 16 फरवरी को। देख सकते हैं यहाँ पर सबका नाम वगैरह, मोहर वगैरह। तो आज हुआ क्या, क्या आश्वासन मिला छात्रों को, तो मैं आपको बता दूं कि आज कोई भी जिम्मेदार अधिकारी छात्रों से बात करने नहीं आया। पता चला कि अध्यक्ष साहब हैं नहीं, अन्य जो जिम्मेदार अधिकारी हैं वो कोई छुट्टी पर है, कोई छात्रों से बात करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि जो उनका वादा था पिछली बार का वो पूरा नहीं हो पाया। यूपीपीएससी ने कहा था 30 जनवरी को कि हम अगले 10 दिनों में द्वितीय सूची 2018 भर्ती की जारी कर देंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। और आज छात्रों की संख्या भी कम थी, जितनी उम्मीद थी उतने छात्र आए नहीं थे, नहीं तो किसी न किसी जिम्मेदार अधिकारी को बाहर आना पड़ता और छात्रों से बात करना ही पड़ता। तो ऐसे में जब भी कोई धरना प्रदर्शन हो, कोई बड़ा आंदोलन हो, तो आपको ज़रूर शामिल होना चाहिए ताकि प्रेशर बन सके आयोग पर और छात्रों की मांग पूरी हो सके। LT grade का नया विज्ञापन काफ़ी समय से फंसा हुआ है। लगभग 6000 पदों का अधियाचन यूपीपीएससी के पास है, लेकिन विज्ञापन नहीं आ पा रहा है। वही बहाना है समकक्ष अर्हता का, सालों से ये मामला चला आ रहा है, अभी तक ये हल नहीं हो पाया है। छात्रों ने आज एक बड़ा ऐलान किया है और कहा है कि हम एक बहुत बड़ा धरना प्रदर्शन अब करने जा रहे हैं यूपीपीएससी पर। इस समय केवीएस की परीक्षाएं चल रही हैं, TGT PGT और पीआरटी की होनी है, तो ये एग्ज़ाम जैसे ही समाप्त होता है एक बड़ा आंदोलन देखने को मिलेगा, एक प्रदर्शन होगा और आयोग को नींद से जगाना होगा। यदि कोई शासन स्तर से समस्या है तो वो क्लियर करें, निदेशालय से जो भी समस्याएं हैं उसे क्लियर करें, समकक्ष अर्हता फाइनल किया जाए और विज्ञापन जल्द से जल्द निकले। इसको लेकर एक बड़ा आंदोलन की शुरुआत होगी। जैसे ही फाइनल होता है डेट मैं आपको ज़रूर बताऊंगा और इस बार आपको धरने में आना होगा, तभी जाकर ये विज्ञापन निकल पाएंगे। तो आप हमारे साथ बने रहिएगा दोस्तों और अगले धरने में ज़रूर आइए। आप आने वाले हैं या नहीं बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.